आज मैं बनाओगी बैंगन की चिप्स और अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करते हैं यहां पर मैंने दो से दीन बैंगन लेकर उनको धो लिया था अब इसको राउंड शेप में काटेंगे बैंगन को ऐसे ही पतला-पतला काटना है या थोड़ा सा मोटा काट लें आप लेकिन ज्यादा मोटा नहीं काटिएगा क्योंकि फिर वो अच्छा नहीं लगेगा गुलाई में काटने के बाद इसको अब लंबाई में काट देंगे ताके फ्रेंच फ्राइ का शेप आजाए फ्रेंच फ्राइ शेप में काटने के बाद बैंगन को एक बॉल में निकाल देंगे या चाहे तो प्लेट में निकाल देंगे और अब इसमें डालेंगे हस्पेजाय का नमक नमक डाल के इसको अच्छे से mix कर लेंगे और इसको 5 या 10 मिनट के लिए रखतेंगे 5-10 मिनट हो चुके हैं अब हम इसको fry कर लेंगे medium flame पे बेंगन को medium flame पे तब तक ही fry करना है जब तक इस पे अच्छा सा golden color आ जाए ज्यादा फ्राइर नहीं करना क्योंकि फिर ये जल जाएंगे और बेंगन जल्दी कल जाते हैं तो ये बन जाएंगे गुल्डन कलर आ चुका है अब मैं इसको डिशाउट कर लोंगे रिशाउट करने के बाद इसके ऊपर से थोड़ा सा चाट मसाला चड़क दें और ये ऑप्शनल है अगर आपकी मरज़ी हो तो डाले वरना नहीं डाले अगर आपको वीडियो पसंदाई हो तो लाइक शेर और सबस्क्राइब जरूर कर दे और अगर आप महंदी में इंटरेस्टेड हैं तो मेरे दूसरा चैनल को भी सबस्क्राइब जरूर कर दे और लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा